Hello friends, NCIT computer channel में आपका स्वागत है। PAGEMAKER के ट्यूटोरियल भाग 16 में आज हम सीखेंगे ग्राफिक्स का प्रयोग करना, यानी हम अपने पेज के ऊपर जो है कैसे किसी ग्राफिक्स का प्रयोग करेंगे, ये आज हम आपको VIDEO में बताने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि PAGEMAKER जो है का यूज सबसे ज़्यादा जो है न्यूज़पेपर, मैगजीन, विजिटिंग कार्ड, शादी का कार्ड बनाना हो या इस तरह की कोई भी मल्टी कलर वर्क करने हैं जिसमें इसका इस्तेमाल होता है, तो कभी कभार जो है GRAPHICS OBJECT का भी इस्तेमाल किया जाता है। मान लीजिए कि आपके सिस्टम में वो GRAPHICS OBJECT नहीं है पहले से रहे, तो आप किसी एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए उस GRAPHICS OBJECT को बना सकते हो और अपने पेज के ऊपर जो है ला सकते हो। तो कैसे, ये आज हम आपको VIDEO में बताते हैं। तो इसके लिए आपको बता दें कि आपको एडिट मेनू बार पे जाना होगा और एडिट मेनू बार में आप यहाँ देख सकते हो कि इंसर्ट ऑब्जेक्ट नाम का विकल्प दिया हुआ है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इसका विकल्प मेनू जो आपके सामने यहाँ खुल जाएगा, जिसमें इंसर्ट ऑब्जेक्ट यहाँ देख सकते हो, जिसमें दो विकल्प यहाँ पे दिखाए गए हैं। क्रिएट न्यू का ऑप्शन दिया है और यहाँ पे क्रिएट फ्रॉम फाइल का ऑप्शन दे रखा है। तो मैं सबसे पहले आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करके दिखाता हूँ। आप यहाँ देखो बाय डिफॉल्ट ये सिलेक्टेड है। इसमें आपको बता दें कि ऑब्जेक्ट टाइप किस टाइप का आपको ऑब्जेक्ट लेना है, इसमें वो सारे एप्लीकेशन दिखा रहा है जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल किए गए हैं, वो सारे एप्लीकेशन जिसके ऊपर से ऑब्जेक्ट का निर्माण किया जा सकता है या GRAPHICS OBJECT को बनाया जा सकता है। आप यहाँ देखो इसमें बीट मैप इमेज का विकल्प दे रखा है। आप जैसे इस पर क्लिक करके ओके करोगे, बीट मैप इमेज बनाने का जो एप्लीकेशन है आपका पेंट वो आप के सामने खुल जाएगा। अब इस पेज को आप यहाँ से जितना चाहो उतना बड़ा कर लो और यहाँ आप देख सकते हो कि पेंसिल दिया हुआ है। इस पेंसिल के द्वारा जो है आप इसका वेट्स वगैरह यहाँ से लेते हुए, कलर लेते हुए जिस तरह का आपको ऑब्जेक्ट बनाना है वो ऑब्जेक्ट आप यहाँ से ड्रॉ कर सकते हो। साथ ही आप यहाँ देखो रेडीमेड कुछ शेप दिए गए हैं, इन शेप का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो अपने पेज के ऊपर जो है, और जिस तरह के कलर को आप लेना चाहते हो कलर भी आप यहाँ से ले सकते हो। ये हमने आपको बताया जाए। अब क्या करना है कि आपको यहाँ पे क्लिक करते हुए और मेनू सिस्टम पे यहाँ पे देखें exit and return to the document का ऑप्शन दे रखा है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे ये डॉक्यूमेंट आपके पेज के ऊपर जो है, यानी GRAPHICS OBJECT जो आपने बनाया है वो यहाँ पे इंसर्ट हो गया है। अब इसको क्रॉप टूल के द्वारा जो है इसको आप जो एरिया आपका जो है जो बेकार का एरिया है, फालतू एरिया है, अपने इस ऑब्जेक्ट का, GRAPHICS OBJECT का वो क्रॉप करके आप यहाँ से निकाल सकते हो। साइज वगैरह आप इसको सेट करते हुए आप इसको सिलेक्शन टूल के द्वारा सिलेक्ट करते हुए जहाँ चाहिए उसको आप वहाँ पे ले जा सकते हो और अपने पेज के ऊपर इसको सेट कर सकते हो। इसी तरह एक ऑप्शन और दिया है एडिट मेनू बार के इंसर्ट ऑब्जेक्ट में। आप यहाँ देखो कि बिट मैप के नीचे बार कोड का भी ऑप्शन दे रखा है और भी बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं जिसका इस्तेमाल करके आप किसी भी GRAPHICS OBJECT को आप ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे कोरल ड्रा का ये एप्लीकेशन है कोरल बार कोड जो है आप इस पर क्लिक करते ही ओके करिएगा। अब देखें यहाँ पे आपको बार कोड इंसर्ट करने का विकल्प यहाँ पे दे रहा है। बार कोड आप यहाँ पे इंसर्ट करोगे, यहाँ पे कोई भी नंबर आप टाइप कर दो। टाइप करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट करो, नेक्स्ट करो और यहाँ से आप फिनिश कर दो। फिनिश करते ही बार कोड आपके पेज के ऊपर से इंसर्ट हो जाएगा। अब इसको जहाँ भी रखना है अपने पेज के ऊपर जो है, जहाँ इसकी सेटिंग करनी है वहाँ आप इसको ले जाके रख दो और अपने पेज को जो है सेटिंग कर लो प्रिंट आउट के लिए या जो भी आपको करना है पब्लिकेशन के लिए, जो भी आप जिस तरह इस्तेमाल करना चाहते हो उस तरह आप इसकी सेटिंग करके अपने पेज के ऊपर रख सकते हो। तो ये था PAGEMAKER में किसी GRAPHICS OBJECT का प्रयोग करना कैसे करेंगे, ये हमने आपको इस VIDEO में बताया। VIDEO कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।